दोस्तों, आज एक ऐसे खास पेड़ के बारे में चर्चा करते हैं जो नर, वानर, पशु, पक्षी सब के द्वारा इस्तेमाल किया जाता है। और यह अमेजिंग जो ट्री है यह इतना सिंपल है ग्रो करने में, यानी आप इसको बहुत आसानी से लगा सकते हैं। और ये भारतवर्ष में ऑलमोस्ट बहुत बड़ी एरिया में हो सकता है। तो वीडियो में आप बने रहें। बात करते हैं उस पेड़ की जो सब लोगों के लिए एक वरदान है। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं सहतूत वृक्ष की, जिसे अंग्रेजी भाषा में Mulberry भी कहते हैं। बात करें इस पेड़ के आकार की, ये एक बहुत अच्छा घना बड़ा पेड़ भी हो सकता है। और इसकी खूबसूरती की अगर हम बात करें,
एक खास बात इस पेड़ की ये भी है कि ये सीज़न के अकॉर्डिंग हमको गर्मियों में छाया देता है और जाड़ों में अपनी पत्तियां गिराकर हमें धूप सेकने का पूरा आनंद भी देता है। तो ये पेड़ समय के अनुसार मानव हित में अपने आप को बदलता रहता है। ये है ना इसकी अनोखी बात। अब हम दोस्तों बात करें इसके मज़ेदार जायकेदार फलों के बारे में। ये खट्टे मीठे सहतूत एंटीऑक्सीडेंट, विटामिन सी में रिच और आयरन में भी रिच होते हैं, जो मानव स्वास्थ्य के लिए अति लाभदायक हैं। मैं बात करूं यदि मधुमेह की, मैं कहूंगा ये उसकी एक रामबाण दवा है। और खांसी की, हाँ, ये एक रामबाण दवा है। इसके खट्टे
हाँ, यदि हम बात करें पक्षी समुदाय की, पक्षियों के लिए तो ये पेड़ मैं कहूँगा एक चुंबक है। चुंबक की तरह पक्षी समुदाय के बहुत सारे पक्षी माह फरवरी मध्याह्न से और मार्च अप्रैल फर्स्ट वीक तक इस पेड़ में पूरे पूरे दिन अपना गुजारा करते हैं। इसके स्वादिष्ट फल न केवल मानवों को बल्कि पक्षियों के लिए भी एक पार्टी स्थल है, जिनमें प्रमुखतया बारबेट, हॉर्नबिल, पैराकीट, बुलबुल, वाइट आई और बहुत सारी थ्रश प्रजाति की चिड़ियाएँ आपको दिन भर इसमें चहलकदमी करती मिल जाएंगी। साथ में ये भोजन के साथ यहाँ पर आवास भी करना पसंद करती हैं। तो ये रही इसकी एक अनोखी दुनिया। अगर बात करें तितली समुदाय की या कीट समुदाय की, इसके मुलायम पत्ते कीटों के लार्वा के लिए एक बहुत अच्छा भोजन होती हैं। तितलियाँ इससे रस चूसती हैं और उसके उपरांत इन्हीं में एगले करती हैं और इन्हीं से आगे उनकी संतान उत्पत्ति होती है। अगर मैं बात करूं इसके दूसरे तरीके से रोजगार की, तो यह ह्यूमन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट कम करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। इससे हम बेशुमार कीमती रेशमी वस्त्र पहनने के लिए सेरीकल्चर भी कर सकते हैं। तो इसके बहुत सारे डायमेंशन हैं। हाँ, यदि मैं बात करूं अन्य जानवरों के लिए, मैं कहूँगा कि इससे सुपाच्य कोई पत्तेदार भोजन हो नहीं सकता। तो एक बहुत बेहतरीन, मुलायम, चबाने और पाचन में आसान रेशम जैसा पत्ता सहतूत देता है, जिससे गायों में दूध की वृद्धि और उनका सुपाचन होता है। तो दोस्तों, बात करें इस पेड़ को अपने बैकयार्ड में लगाने की, मैं कहूँगा कि इससे आसान पेड़ उगाने जैसा कुछ है ही नहीं। आपको इसी पेड़ की किसी छोटी पतली शाखा को काटना है और सीधे मिट्टी में रोप देना है और थोड़ा-थोड़ा उसमें पानी डालना है। बस वहीं से अपने आप पेड़ उगना चालू हो जाएगा। तो है ना मज़ेदार बात। तो आपको यह वीडियो कैसा लगा, ये जानकारी आपको अगर अच्छी लगी हो तो आप ज़रूर कमेंट में हमारे साथ वार्तालाप करें। आपसे निवेदन है, आने वाले अक्टूबर नवंबर माह में आप भी एक कलम अपने बैकयार्ड में ज़रूर लगाएं और अपने आसपास स्वादिष्ट फल और बहुत सारे ऐसे नन्हे मुन्ने जीवों को फलने फूलने का मौका दें। आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।